देखना इस सवाल को, इसमें भी माध्यिका ज्ञात करना है। देखो माध्यिका इसमें से दो और तीन दोनों में से आ सकता है, दो में भी आ सकता है, तीन में भी आ सकता है। इससे पहले मैं बता चुका हूँ विषम वाला। अब इसको गिनते हैं। सबसे पहले इसको क्या करते हैं, बढ़ते क्रम में जमाते हैं, ठीक है। तो यहाँ से देखना ये, तो यहाँ से इसको लिखेंगे बढ़ते क्रम में लिखने पर, ऐसे बढ़ते क्रम में लिखने पर एग्जाम में आएगा ही आएगा। अब देखो इसको बढ़ते क्रम में लिखेंगे तो सबसे छोटा कौन है, सबसे छोटा ढूंढो कौन है, अड़तीस। तो अड़तीस को लिख लेना। अब अड़तीस के बाद देखो उनतालीस है क्या, नहीं है, तो चालीस। चालीस के बाद देखो इकतालीस, इकतालीस के बाद बयालीस, बयालीस के बाद तिरालीस, तिरालीस के बाद चवालीस, चवालीस के बाद पैंतालीस, पैंतालीस के बाद छियालीस नहीं है, क्या है, सैंतालीस, सैंतालीस के बाद अड़तालीस नहीं है, उनचास नहीं है, क्या है, नहीं, यहाँ तक तो हो गया टोटल। अब गिनती गिन लो, देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इसमें गिनना एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। देखो ये ध्यान देना, अगर ऊपर आठ है तो नीचे भी आठ ही होना चाहिए, समझ में आया। अब देखो कितना हो गया, एन बराबर आठ। अब सम है कि विषम, तो आठ क्या है, सम है। यहीं पर ध्यान देना है, हाँ सम और विषम में ध्यान दें। तो सम का अलग फार्मूला होता है, विषम का अलग फार्मूला होता है। तो सम के लिए फार्मूला होता है माध्यिका बराबर होता है, इसका होता है याद रखना, यहाँ लिखना एन बाई टूवा पद plus N by two plus वनवा पद, और पूरे का बटा होता है दो। तो यहाँ पर ध्यान देना, देखो एन बटा दो पद, यहाँ पर देखो एन के बटे दो है प्लस वन है, N plus one by two नहीं करना, हाँ एन बटे दो ही लिखना। अब मान रखेंगे, पूरे का बटा दो है ना, देखो एन, एन का मान क्या रखेंगे, आठ, तो आठ बटे दोवा पद प्लस फिर एन के जगह क्या लिखेंगे, आठ, तो आठ बटे दो प्लस वनवा पद। देखो जैसा बटा लगा रहा हूँ वैसा ही लिखना है, क्लियर। पूरे का बटा दो, तो आठ बटे दो मतलब दो चौक आठ, तो चौथा पद ये कितना होगा, दो चौक आठ, तो चार आएगा, चार एक कितना होगा, पांचवा पद। समझ में आया? इतना याद रखना, यहाँ जितना आता है उससे एक ज़्यादा ही आएगा। अगर यहाँ चार आया तो यहाँ पाँच ही आएगा, अगर यहाँ पाँच आया तो यहाँ छः ही आएगा। क्लियर है? बटे क्या हो गया, दो। अब चौथा, तो चौथा पद तो यहाँ पर अब ढूंढोगे, जमा के लिखो उसमें ना, इसमें ढूंढना, एक दो तीन चार, तो चौथा पद बयालीस और पांचवा पद तिरालीस, तो उन दोनों को लिखना है। तो चौथा पद हो जाएगा बयालीस और पांचवा पद क्या हो जाएगा, तिरालीस बटा दो, दोनों को जोड़ दो तो तीन और दो पाँच, चार और चार आठ, इन दोनों को जोड़ देना और बटे दो, तो इसको कटा देना, तो कितना हो जाएगा, दो चौका आठ, दो दूनी चार, एक दस, दो दो पंचे दस, भाग दे देना इसको, बयालीस दशमलव पाँच क्या है इसका उत्तर है। क्लियर हुआ?